राम राम किसान भाइयों, मैं नितिन फिर से हाजिर हूं आपके अपने चैनल Fertilizer ExperT में। किसान भाइयों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो लेकर आया हूं मैं एक फंगिसाइड के ऊपर, और जिस फंगिसाइड के बारे में आज मैं आपको बताने वाला हूं इसके अंदर आपको दो टेक्निकल देखने को मिल जाते हैं। दोनों टेक्निकल सिस्टमिक फंगिसाइड हैं, दोनों ही ब्रॉड स्पेक्ट्रम हैं। ये फंगस को जगह पर कंट्रोल कर लेते हैं, फंगस को जगह पर पकड़ लेते हैं, जकड़ लेते हैं। तो बहुत ही शानदार तरीके का इनका कार्य रहने वाला है। डोज क्या रहेगी, कीमत क्या रहेगी, रेन फास्ट एक्टिविटी कैसी है, रिजल्ट टाइम कितना है, किसी अन्य कीटनाशक के साथ, फंगिसाइड के साथ, टॉनिक के साथ या फिर किसी एनपीके वाले मिश्रण के साथ इन्हें मिला सकते हैं या फिर नहीं मिला सकते, कौन सी फसल पर इसका आप उपयोग कर सकते हैं और कौन कौन सी फंगस को ये कंट्रोल कर लेता है, संपूर्ण जानकारी यहाँ पर मैं आपको देने वाला हूँ। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें जिससे कि आपको एक सही और अच्छी जानकारी किसान भाई प्राप्त हो सके। तो चलिए शुरू करते हैं। जी हाँ, आज मैं बात करने वाला हूं सिंजेंटा कंपनी के Glo-It Fungicide के बारे में। इसके अंदर आपको दो टेक्निकल मिलते हैं। एक टेक्निकल जो हमारा टिल्ट वाला टेक्निकल था, वो टेक्निकल इसके अंदर देखने को मिलता है। किसान भाई, टिल्ट का उपयोग मैं समझता हूँ 60 से लेकर 70% किसान भाइयों ने टिल्ट फंगिसाइड का उपयोग किया होगा। वो इतना तीव्र और इतना शानदार हमारा फंगिसाइड था जो फंगस को जगह पर रोक लेता था, फंगस को जगह पर लॉक कर देता था। लेकिन किसान भाइयों, अब धीरे धीरे जो उसकी पावर थी, उसकी पोटेंसी थी, वो किसान भाइयों लो हो गई है, तो वो अब उतनी अच्छी तरीके से रिजल्ट निकाल करके नहीं देता था। तो इस समय पर हमें ज़रूरत थी एक ऐसे फंगिसाइड की जो टिल्ट से भी ज़्यादा बेहतर कार्य कर सके और हमारी फसलों पे जो फंगस लग रही थी उस फंगस को कंट्रोल कर सके। तो आज जो मैं इसके बारे में बता रहा हूँ, इसके अंदर आपको दो टेक्निकल देखने को मिलेंगे। पहला टेक्निकल इसके अंदर दिया गया है Propiconazol, जो 13.9% में दिया गया है, जबकि इसके अंदर जो दूसरा वाला टेक्निकल है वो है Difenoconazole, जो 13.9% ईसी फार्मुलेशन के साथ देखने को मिलता है। ईसी का मतलब होता है इमल्सी फाइबर कंसंट्रेट रूप में किसान भाइयों ये आपको देखने को मिल जाता है। बहुत ही बेहतरीन दो टेक्निकल का ये कॉम्बिनेशन होने वाला है, दो फंगिसाइड का ये कॉम्बिनेशन होने वाला है। तो ये हमारी फसलों को बहुत ही अच्छी तरीके से फंगस से बचा करके चलेगा। अब बात करते हैं किस तरीके से कार्य करता है, इसका कार्य करने का तरीका क्या है। जैसे मान लीजिए किसान भाई, ये हमारी एक सेल है, ये हमारा पौधा है, ये हमारी कोई भी फसल का एक पौधा आप मान लीजिए, इस पत्ती पर, इस पत्ती पर जो है किसान भाइयों फंगस का अटैक पहले से चला हुआ है, और जैसे ही आप सिंजेंटा के Glo-It Fungicide का उपयोग, जो जिसके बारे में बात कर रहे हैं ये Glo-It Fungicide है, तो इसका उपयोग यदि हम इस पत्ती के ऊपर कर देते हैं तो इस पत्ती पर ही फंगस रहेगी। इसके अलावा जो नई नई पत्तियां बनेंगी, नई नई शाखाएं हमारी फसल के अंदर बनेंगी, उन पर किसान भाइयों फंगस का अटैक बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलेगा। ये इसके अंदर एक नई टेक्नोलॉजी डाली गई है, यानी कि जहाँ तक फंगस है फंगस को वहीं पर कंट्रोल करना, वहीं पर रो, रोकना या वहीं पर लॉक कर देना, इसकी सबसे बड़ी खास बात किसान भाइयों आपके लिए रहने वाली है। ये एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम फंगिसाइड है। ब्रॉड स्पेक्ट्रम फंगिसाइड का मतलब किसान भाइयों ये एक साथ बहुत सारी तरह की फंगस को रोक सकता है, एक साथ कई तरह के रोगों को कंट्रोल करेगा और आपकी फसल को फंगस से बचा करके चलेगा। ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक ही तरह की फंगस को ये कंट्रोल करता है, तो कई सारी तरह की फंगसों को ये कंट्रोल कर लेता है। तो आप इसका उपयोग एक बार करके देख सकते हैं। किसान भाई, ये एक ट्राइजोल ग्रुप का फंगिसाइड है।
जो सिस्टमिक फंगिसाइड है, यानी कि ट्राइजोल ग्रुप का ये फंगी, जो हमारे दोनों टेक्निकल हैं, ये दोनों ही ट्राइजोल ग्रुप में आते हैं और ये सिस्टमिक फंगिसाइड है। सिस्टमिक फंगिसाइड का मतलब है ये पौधे के अंदर पहुंच के, फसल के अंदर पहुंच कर तभी ये कार्य करता है। ऐसा नहीं है कि ये कॉन्टैक्ट वाला हमारा फंगिसाइड नहीं है, सिस्टमिक फंगिसाइड है जो सिस्टम के अंदर पहुंच करके तब फंगस को कंट्रोल करता है और लंबे समय तक किसान भाइयों ये फंगस को कंट्रोल रख करके रखता है। इसकी मैं एक खास बात आपको और बता दूं, यदि फसल के अंदर फंगस नहीं है और फसल में फंगस लगने से पहले आप इसका उपयोग कर लेते हैं, प्रिवेंटिव में आप इसका उपयोग करते हैं, तो ये हमारी फसल को लगभग 90% तक सुरक्षित करके रखता है। 90% तक हमारी फसल के अंदर जो फंगस है वो नहीं लग पाएगी। और यदि क्यूरेटिव में, यानी कि फंगस लगने के बाद आप Glo-It Fungicide का उपयोग करते हैं, तो ये हमारी फसल को 80 से लेकर 85% तक बचा करके चलता है। हमारी फसल के अंदर उसके बाद जो फंगस है वो किसान भाइयों नहीं लग पाती। तो ये है इसका कार्य करने का तरीका। अब बात करते हैं किसान भाइयों ये कौन-कौन सी फसलों पर हम इसका उपयोग कर सकते हैं। तो इसका उपयोग किसान भाइयों लगभग लगभग आप सभी फसलों पर इसका उपयोग कर सकते हैं। वैसे स्पेशल में जो ये बनाया गया है, जैसे धान की फसल है इसके लिए, और भी कई सारी फसलें हैं उन पर भी आप इसका उपयोग कर सकते हैं। लेकिन जितनी फंगस के नाम मैं आगे आपको बताने वाला हूँ, इनमें से कोई भी फंगस यदि आपकी फसल के अंदर लगती है तो आप उसी फसल पर इसका उपयोग करेंगे तो आपको बहुत ही बेहतरीन और शानदार रिजल्ट किसान भाइयों देखने को मिल जाएंगे। तो ये जो कौन-कौन सी फंगस पे काम करता है वो मैं आगे आपको बता देता हूँ। तो किसान भाई सबसे अच्छे जो इसके रिजल्ट देखने को मिलते हैं, जो रस्ट हमारी फसलों के ऊपर रखती है, रस्ट पर इसके अच्छे रिजल्ट आपको देखने को मिल जाएंगे। सीथ ब्लाइट पर आपको इसके अच्छे रिजल्ट देखने को मिल जाएंगे। अर्ली ब्लाइट पर भी किसान भाइयों आपको इसके शानदार परिणाम देखने को मिल जाते हैं। पाउडरी मिल्ड्यू पर भी किसान भाइयों काफ़ी अच्छे कंट्रोल इसके देखने को आपको मिलेंगे। जो हमारा फसलों पर एंथ्रेक्नोज का अटैक हो जाता है, एंथ्रेक्नोज हमारी फसलों के ऊपर ज़्यादा अटैक करता है, उस पर भी किसान भाइयों इसके शानदार रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे। साथ ही साथ जो लीफ स्पॉट पत्तियों के ऊपर बन जाता है, तो लीफ स्पॉट को भी किसान भाइयों ये काफ़ी अच्छी तरीके से कंट्रोल कर लेता है। तो इतनी सारी फंगस पर इसके अच्छे रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे। इनमें से कोई भी फंगस यदि आपकी फसल के ऊपर लगी हुई है, उस फसल पर आप इसका उपयोग करेंगे, शानदार रिजल्ट ये आपको निकाल करके देगा। इसकी मैं आपको एक खास बात और बता दूं किसान भाई, यदि मान लीजिए आपकी फसल की अनचाही ग्रोथ बहुत तेजी के साथ बढ़ रही है और आप इसका उपयोग कर देते हैं तो ये हमारी फसल की ग्रोथ को रोक देता है। इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। ऐसा नहीं है कि ये ग्रोथ लगातार होती रहेगी, ये एक टॉनिक के रूप में भी किसान भाइयों आपकी फसल के ऊपर कार्य करता है। यानी कि इसका उपयोग करेंगे तो फसल की अनचाही ग्रोथ तुरंत रुक जाएगी और ये फसल की जो हमारी पैदावार होता है उसे बढ़ाने में हमारी मदद करेगा। क्योंकि ये आप अच्छी तरीके से जानते हैं, जब बढ़वार रुकेगी तो जो फसल की हमारी पैदावार है वो किसान भाइयों बढ़ जाती है। तो ये भी इसके अंदर एक बहुत शानदार इफेक्ट किसान भाइयों देखने को मिल जाता है। अब बात कर लेता हूँ इसकी डोज की कि आखिरकार हमें इसकी कितनी डोज लेनी है। तो यदि मैं एक एकड़ खेत की बात करूँ तो 100 एम एल की मात्रा आपके इसकी लेनी है और लगभग 200 लीटर पानी के अंदर आप इसे मिक्स करके इसका स्प्रे अपनी फसल के ऊपर करेंगे तो अच्छे और शानदार परिणाम आपको देखने को मिल जाएंगे। यानी कि एक एम एल जो आपका Glo-It Fungicide है इसे लेना है और 2 लीटर पानी के अंदर मिक्स करके आप इसका स्प्रे कर सकते हैं।
बात करता हूं इसकी कीमत की, तो ढाई सौ रुपये से लेकर के तीन सौ रुपये के आसपास आपको इसका सौ एम एल का पैक देखने को किसान भाइयों मिल जाता है। बात करते हैं इसके अंदर हम क्या किसी अन्य फंगिसाइड को, कीटनाशक को, टॉनिक को या एन पी के को मिला सकते हैं या फिर नहीं मिला सकते। तो किसान भाई इसके अंदर पहले से ही दो टेक्निकल मिले हुए हैं, दोनों ही हमारे सिस्टमिक फंगिसाइड है, तो आप इसके अंदर किसी कीटनाशक को ना मिलाएं। हाँ, आप इसके अंदर एन पी के वाले जो मिश्रण है उसे मिला करके उपयोग करेंगे तो कोई भी साइड इफेक्ट नहीं करेगा, तो आप इसका उपयोग कर सकते हैं। बात करते हैं इसकी रेन फास्ट एक्टिविटी की। किसान भाई अभी स्प्रे करते हैं, एक घंटे के बाद बरसात हो जाती है, तब भी किसान भाइयों ये आपको लगभग लगभग सत्तर से लेकर पचहत्तर परसेंट अच्छे रिजल्ट निकाल करके दे सकता है। और यदि बरसात चार से लेकर पाँच घंटे के बाद होती है तो आपको इसके नब्बे से लेकर पचानवे परसेंट रिजल्ट देखने को मिल जाते हैं। बात करते हैं इसके रिजल्ट टाइम की। यदि आज आप स्प्रे करते हैं तो आपकी फसलों को ये बारह से लेकर चौदह दिन तक बड़े अच्छी तरीके से बचा करके चल सकता है, लेकिन इससे ज़्यादा रिजल्ट इसका आपको देखने को नहीं मिलेगा। बारह से लेकर चौदह दिन तक ही ये आपकी फसलों को फंगस से बचा करके चलता है। उम्मीद है ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। जब भी आप स्प्रे करें, स्प्रे को जो है किसान भाई साफ पानी इसमें मिलाकर करें और शाम को तीन बजे के बाद यदि आप स्प्रे करते हैं तो और भी शानदार और अच्छे रिजल्ट आपको देखने को मिल जाएंगे। वीडियो अच्छी लग रही हो तो वीडियो को आप शेयर भी कर सकते हैं और अपने भाई को चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए मेरे सभी प्यारे किसान भाइयों को राम राम जी।